How to fix Snapchat audio message not working problem. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने स्नैपचैट अकाउंट पे यदि आपका ऑडियो मैसेज, यहाँ पे आप देख सकते हो जब भी हम यहाँ पे होल्ड करके रखते हैं तब हमें यहाँ पे ऑडियो मैसेज सेंड करने का ऑप्शन दिया जाता है। रिकॉर्ड करके यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे हमें छोड़ना होता है तो ये चले जाता है। लेकिन दोस्तों क्या होता है कि जब हम प्ले करते ना तो वो प्ले हो पाता है कभी-कभी, ना तो यहाँ पे हमने जो रिकॉर्ड किया वो बचता है, ठीक है। तो यहाँ पे साउंड का प्रॉब्लम होता है या फिर रिकॉर्ड नहीं होता है या फिर जितना भी आपका प्रॉब्लम आ रहा है इसके ऊपर, इसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सिर्फ एक ही सॉल्यूशन नहीं, कम से कम मैं आपको चार पांच सॉल्यूशन बताऊंगा जिसके मदद से आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होगा। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक सब्सक्राइब करने पर आपका कुछ भी नहीं जाएगा, बल्कि दोस्तों ये बिल्कुल भी फ्री होता है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए सबसे पहला बात आपको क्या करना है, अपना मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों देखिए मोबाइल रिस्टार्ट करने पर बहुत से प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके आप चेक कर सकते हैं। अभी सेकेंड ऑप्शन आपके पास क्या है, आपको जाना है सबसे ऊपर आपके एवेटार या फिर आइकॉन के लीजिए, उसके बाद टॉप राइट कॉर्नर पे आपको गियर आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एकदम नीचे आना है और यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है अकाउंट एक्शंस के नीचे क्लियर कैशे पे क्लिक करना है, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपका कैशे जो है वो क्लियर हो चुका है। अभी आप एक बार चेक करके देखिए आपका ऑडियो काम करता है कि नहीं। काम कर जाता है सही बात है, काम नहीं करता है कोई दिक्कत नहीं है, घबराने वाली बात नहीं है। अभी मैं आपको क्या बताऊंगा, आपको अपना मोबाइल के सेटिंग्स पे जाना है। अभी थर्ड सेटिंग्स हमें करना है, वो आपको एकदम नीचे आना है सेटिंग्स पे और ऐप मैनेजमेंट पे जाना है। दोस्तों हो सकता है कि लोकेशन इधर उधर हो आपके मोबाइल में, हो सकता है कि ऐप मैनेजमेंट के जगह में आपको इंस्टॉल्ड ऐप्स या फिर ऐप मैनेज आपको दिखाई पड़े। उसके बाद आपको यहाँ पे शो सिस्टम प्रोसेसेस पे क्लिक करना है और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको सिस्टम, सिस्टम लॉन्चर ढूंढना होगा आपको, ठीक है। तो चलिए हम अपना सिस्टम लॉन्चर ढूंढ लेते हैं। यहाँ पे system launcher, system launcher, system launcher, S Y S T M E M, system launcher यहाँ पे आ चुका है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको स्टोरेज यूसेज में जाना है, क्लियर डाटा में क्लिक करके इसे क्लियर कर देना है। तो ये क्लियर करने के बाद में आपको बैक आना है। ये रहा आपका थर्ड स्टेप। उसके बाद में आपको यहाँ पे ढूंढना है आपका स्नैपचैट ऐप। तो चलिए हम स्नैपचैट ऐप ढूंढ लेते हैं, जो कि ऑब्वियसली एकदम नीचे पे रहेगा। स्नैपचैट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे स्टोरेज यूसेज में जाना है और यहाँ पे क्लियर डाटा में आपको क्लिक करना है। तो यहाँ क्लियर डाटा में क्लिक करने के बाद में आपको इसे क्लियर कर देना है। तो ये क्लियर करने के बाद में आपको बैक जाना है और आपको परमिशन पे जाना है। परमिशन पे चले जाइए और यहाँ पे परमिशन पे जाने के बाद में ये सारा परमिशन आपको अलाउ करना है। उसके बाद में दोस्तों अभी फोर्थ ऑप्शन क्या है, आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाके आपको स्नैपचैट ढूंढना है और यही यदि यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि दोस्तों हमारे स्नैपचैट के अंदर ऑडियो जो होता है, ऑडियो रिकॉर्डर हमारे स्नैपचैट के अंदर होता है, ऑडियो मैसेज वॉइस उसके अंदर में अपडेट आया हुआ रहता है। तो क्या होता है कि हमारे एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर में या फिर कह लो आईफोन इस्तेमाल कर रहे हो आप, तो वो दोनों कंफर्टेबल नहीं होता है, उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो एक बार आप अपडेट भी कर लीजिएगा। तो ये सारा करने के बाद में मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए और आप जाके स्नैपचैट खोल के ऑडियो रिकॉर्ड कीजिए, आपका काम करने लगेगा। Thanks for watching.